आज हम पड़ रहे हैं चेप्टर नमबर 4 बायो का सल बैयालो जिश का नाम है इसके अंदर हम जो सेल उसकी जो डिफरेंट स्टुछर्ज़ो गई उसकी जो डिफरेंट जो लेयर गई और उनकी जो location होगे और उनका जो different different अपना function उसको अपना discuss करेंगे Cell wall क्या है? पूदी के फेल, bacteria का cell और fungi का cell इसके उपर सबसे बैरोली परदा होता है जिसको बोते हैं cell wall कुछ पूदू के अंदर cell wall दो तरह की होती है यह उसकी दो layers होती है एक होती है यह जो black color की आपको दिखाई दे रही है primary wall है और दूसरा जो green color की दिखाई दे रही है इसको बोते हैं secondary wall जो primary wall है मुस्ली समें cell wall पहे ज़ता है और जो secondary wall है इसके अंदर मुस्ली लिगनिन पहे ज़ता है जो cell loss है पोदे को strength देता है ताकत देता है और जो लिगनिन है यह पोदे को क्या करता है elasticity उसको लेचाग देता है ठीक है ना और तीसरा परदा है उसके अंदर यह हमारे पाद सेल membrane cell membrane का काम cell के अंदर हो पार materials को transport के लिए क्या आती है एक barrier होता है कुछ molecules को आने की अजादत देते कुछ को बाहर रोग लेती है ठीक है ना एक structure है plasma desmeta plasma desmeta का क्या है plasma desmeta plasma desmeta हमारे पास cell wall के अंदर छोटे छोटे सुराफ होते है जिसके जरीए जब मुख्तलिफ cells का clusters होता है तो इन cells के जो set of plasma है वो आपस में क्या होता है join होता है वो आपस में क्या होता है मिला हुआ होता है join होता है ठीक है ना यानि plasma desmeta पोदे की cell wall के अंदर छोटे सुराफ होते है जिसके जरीए मुख्तलिफ cells का सेटो प्लास्म आपस में क्या होता है जुड़ा होता है ये clear हो गया उसके बाद है cell membrane cell membrane जितने भी cells है उसके अंदर सबसे जो पहला जो पर्दा है उसको क्या कहते है cell membrane इसका काम different है ये मादो को अंदर और बाहराने की अजावत भी देती है और ये message को recognize भी करती है और ये different signals है उसको भी receive करती है ठीक है ना इसकी structure को ब्यान करने के लिए Sir Jonathan Sanger एक scientist था उसमें एक fluid mosaic model पेश किया उसने कहा था कि जो cell membrane है lipid की दो तउं से बनी हुई एक lipid की दो तउं से बनी हुई एक layer है जिसमें protein के molecule क्या है धंसे हुए है ठीक है ना ये lipid की बालाई जो red color में दिखाए दे रही है ये बालाई लेयर है ये lipid की जो नीचे सुर कलर में लाइन पटी दिखाए दे रही है ये जेनी lipid लेयर है ठीक है ना इसके अंदर ये वाले जो canvex farm में जो structure दिखाए दे ये protein के molecule में क्या है धंसे हो है ठीक है ना लेकिन ये जो black color के जो ये दिखाए दे रहे हैं ये cholesterol के क्या है molecule है जिसको कहते है fluid mosaic model इस model के मताबब cell membrane lipid की दो ताम पर बच्टवेल है जिसमें protein के molecule ध्रसे हो है जो cell membrane की constant मुस्तकिल structure का दे बायस बनते हैं उसके बादे बेटा साइटोप्लास साइटोप्लास ये जो हमारा cell के अंदर new class के इलावा सारा जो area है ये क्या है साइटोप्लास इसमें चोटे चोटे दाने granules, पानी protein, lipids में रख्या होती है मुझूद होती है ठीके ना new class के इलावा ये सारा area साइटोप्लासम पर मुझतमिल है इसके सर्फिस पर पानी, lipids, protein और दूसरा इमार देख्या होते है मुझूद होती है ये जैली लाइक material यानि नीम, गाड़ा, सियाल, मादा होता है इसका function ये होता है ये cell के अंदर जैसे respiration का reaction है इसके surface area पर होता है दूसरा cell को buffer cell को क्या करता है buffer महायर करता है ये जैल को ना इस लिक condition में जाने देता है ना ही basic condition में जाने देता है तीसरा function ये है कि cell के अंदर जो मुझुद आर्गिनेलीज हो भी माइटो काइडिया सेंट्रियोल एडोप्लाद्मे क्रेटिकोलर इनकी movement के लिए उसको क्या देता है channels रास्ते को आया करता है ठीके बेटा उसके बाद है हमारे पास nucleus nucleus cell का दिमाग brain भी इसको कहते है ये cell की activities को control करता है ठीके ना protein बनानी है कैसी protein बनानी है कितने लिए amylo acid की protein बनानी है कौन सा कौन काप करना है कौन सा काप काप स्टाप करना है enzyme कितने बनाने enzyme कितने नहीं बनाने कब बनाने कब नहीं बनाने ये सब क्या करता है नियू बलैस काट्रोल करता है और हमारे इसका एक function ये हमारी जो खसुसियात है हमारी जो आफ सफरे उलाग होगी उसमें ये क्या करता है ट्रांसफर करता है उसमें क्या करता है ये ट्रांसफर करता है ये जो हमारी properties होगी है जैसे हमारी height कितनी है हमारी आपकों का रंग कैसा है हमारी जो skin का रंग कैसा है ह यह सब अगली जो हमार इनर सैलोस में स्टमिश क्या करता है ? ट्रांसफर करता है यह सेलोस पौदे के सेल में तो जू धरम्यान बड़ा वैक्यूल के एकस्पैड होने की वज़ा से यह क्या होता है ? यानमार के सैल यां मुचूद होता है! ठीकिए बैटा ये जो NUCLEIUS इसको सबसे उपर वाला जो परदा है उसको NUCLEAR INVILICA भी कहते हैं या NUCLEAR MIMBRेन भी कहते हैं ठीकिना इसकी एक साइट पर NUCLEIOLUS एक स्ट्रक्चर गहरे रंग का इलावा स्ट्रक्चर मोजूद ہے है जिसको मैं यह भी यह मैंशन कर आज यह क्या है यह का is अ थे का क्रोमसूम सोन के पहलता है त्रांश्पर्वर्ट करता है ठीक है Venice तो ये जो हमारे न्यूकलेस है इसके अंदर क्रोमोसों के अंदर में ली हमारे क्रोमोसों के अंदर में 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 हमारे क्रोमोसो Rabuson کے 2 unit's ہوتے ہیں ये cell में बिकरे पड़े होते हैf ये cell केंदर protein की तीयारी की क्या है factory है ये protein को क्या करते है तियार करते है इसके 2 unit's होते है एक small चुटा unit एक large बड़ा unit जो small unit ये क्या करता है जो large unit ये करता है जब cell signal देता है इन Rabuson को तो छोटा और बड़ा यूनिट आपस में क्या हो जाते हैं मेले जाते हैं न्यूकलास से एक मैसेज आता है मेसिंजर आ रहने की फूरत में वो यहां से मैसेज क्या करता है गुजरता है तो क्या होती है प्रोटीन क्या होती है हमारे वास तियार होती है ठीक है ना उसके बाद हमार first mitocodria, mitocodria के है यह cell के अंदर energy पैदा करने वाला घर है, the powerhouse of the cell which is the produce the energy by respiration रेशल, ठीक है ना, ये उसकी बैरूनी तह तो हमवार होती है, लेकि ये जो अंदरूनी तह है, या उंगली नमा उभार होते हैं, जिस हर उभार को होते हैं, क्रिस्टा, या क्रिस्टी भी, इंसारों को क्रिस्टी कहते हैं, एक को हम कहते हैं, क्रिस्टा, ठीक है ना, और इस पूरे शाय को कहते हैं मैट्रेक्स, इस पूरी चीज़ को हम कहते हैं मैट्रेक्स कहते हैं, ठीक है ना, यहां पर हमारे का जो ग्लुकोज होता है, जब उसकी रिस्पारेशन होती है, तो ग्लुकोज टूट कर एटीपी बनता है, जो हम अपनी ग्रोफ देखने के लिए, चलन प्कारावर के सेल के अंदर नहीं होता है इसका और काम क्या होता भाउता है बना हुट्बास क्शनलोफ़ को डिस्कुस कर लेते हैं क्लोरोप्लास क्या है यह थेला क्या है इसके अंदर यह एक जो सिख्का पड़ा है इसको थेला क्याइट बोलते हैं पूरी इस लाइन को बोलते हैं ग्रेनम एक सिख्के जैसे दा सिख्के को एक दूसरी को पर रखते हैं एक सिख्का थेला क्याइट हो गया ठीक है ना और और यह जो वाइट कलर रसार पड़ाय उसको बोलते है सेट्रोंम, इसको क्या बोलते है, स्थानोी को पहरूनि बढ़ते हैं, और नेक्स्ट हमारे पास है एंडोप्लास्मिक रेटि कोलम, जो हमारी वार जो नूवंक्लेस होता है, क म्क्लेस तक फैली हुई साफ्त बोटी है, इस साफ़ को हम कहते हैं Rough Endoplasmic Reticolum क्योंकि इसके उपर Proteins के यूनिट्स पड़े होते हैं इसकी सर्फिस को Rough बना देते हैं इस वज़ा से बोलते हैं Rough Endoplasmic Reticolum Regosum की Presence की वज़ा से इसका function क्या आता है प्रोटीन को तियार कर दो और दोसा आता है Smooth Endoplasmic Reticolum चूंकि इसकी सर्फिस पर Regosum नहीं होते हैं और इस वज़ा से इसको सर्फिस समूथ होती है प्लेन होती है इस वज़ा से बोलते हैं Smooth Endoplasmic Reticolum इसका function क्या होता है लिपिड को तियार करना और जो की जहरीली किशी चीज हमारे जिस्म के अंदर चली जाए या सेल के अंदर हिंटा हो जाए उसको गएर जहरीला बना देना या अंडिटाक्सिफाई कर देना Smooth Endoplasmic Reticolum का काम है और थार्ड है मेर पास Galgy Complex के मैं लोग Galgy ये Physician था उसने Galgy Complex Galgy Apparatus Galgy Body इसके तीन नाम है Galgy Complex Galgy Apparatus और Galgy Body इसके तीन नाम है ठीक है ना ये क्या करता है ये सेल के अंदर पैकिंग करता है या मुखतलिफ जो वेस्ट हो गया उसको पैक करके सेल के बाहर दकेलता है या सेल के अंदर दूसरा Functionist का ये है सेल के अंदर मैटीरियल को पैक करके सेल के अंदर एक जगा से दूसरी जगा ले जाता है जो सेल के अंदर वेस्ट बनता है उसको पैक करके सेल से बाहर एक्सपल करना और दूसरा Functionist का ये होता है कि सेल के अंदर जो मुख्लिफ important material होता है उसको pack करके cell के अंदर एक कोने से दूसरे कोने एक जगा से दूसरी जगा ले जाना है best of luck आपने ये मेरे lecture पसंद किया होगा अगर कोई question है तो फिर इस comment पर ज़रूर देंगे Thank you